नमस्कार साथियों, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। मैं हूं आपके साथ vaseem और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel study with vaseem। तो साथियों, अपन Rajasthan Ke Mele एवं tyohar पढ़ रहे थे। पिछली क्लासों में मैंने आपको आषाढ़ तक के जो त्योहार है वो करवा दिए हैं और आज अपन श्रावण माह के त्योहार पढ़ेंगे। अगर आप चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और क्लास को अंत तक देखना, बिल्कुल आसानी से याद करवा दूंगा, तो क्लास को अंत तक देखिएगा। साथियों, आज अपन श्रावण माह के त्योहार पढ़ेंगे। आज का श्रावण माह के त्योहार देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया था कि किसी भी माह के त्योहार अपन पढ़े तो हमें उस माह को दो पक्षों में बांटकर पढ़ना होगा। एक तो हमारा कृष्ण पक्ष है और दूसरा हमारा कौन सा है, शुक्ल पक्ष। देखिए, हम इसको भी उसी प्रकार से बांटकर पढ़ेंगे। इसमें एक तो हमारा हो जाएगा साथियों कृष्ण पक्ष, एक तो हो जाएगा कौन सा पक्ष, एक तो हो जाएगा कृष्ण पक्ष, कृष्ण पक्ष, और दूसरा हो जाएगा शुक्ल पक्ष। एक तो कृष्ण पक्ष है और दूसरा हो जाएगा शुक्ल पक्ष। बिल्कुल आसानी से याद हो जाएंगे, बस आप अंत तक वीडियो को देख लेना। देखिए, श्रावण माह के त्योहारों की अपन बात करें तो सबसे पहले तो श्रावण माह में एक बात को ध्यान रखना कि चाहे कृष्ण पक्ष हो या शुक्ल पक्ष हो, एक तो श्रावण का जो महीना होता है उस महीने के अंदर नव सास बहू जो है वो साथ में नहीं रहती है। यानी जिस किसी लड़के की नई नई शादी होती है तो उस लड़के की पत्नी और उसकी माँ जो है वो श्रावण के महीने में एक साथ नहीं रहती है, क्योंकि उनको लगता है शायद कि भी अगर साथ रहेंगे तो कहते हैं कि सास की मृत्यु हो जाती है, ऐसा हिंदू परंपरा के अकॉर्डिंग माना जाता है। दूसरा है, श्रावण महीने के जो सोमवार होते हैं, श्रावण महीने के जो सोमवार है, चाहे वो कृष्ण पक्ष के हो चाहे वो शुक्ल पक्ष के हो, चार सोमवार आते हैं और इन सोमवारों का कुंवारी कन्याएं व्रत रखती हैं कि भाई श्रावण का सोमवार को व्रत रखा सावल वर मिले, नौकरी लागेड़ो आछो छोरो मिले। अब नौकरी लागेड़ो मिले या ना मिले, अगर सरकार जिसी हालत अब कर रखी है बिसी हालत जे आगे चलती रही तो मन को लगे कि श्रावण का व्रत रखा कोई नौकरी लागेड़ो छोरो मिल जाए। क्योंकि आजकल तो पेपर की इसी हालत हो रही है कि बाजार के वहां जावा नहीं जब बैठे लादे करा थोड़ा दिन बाद में क्या REET PATWAR ग्राम सेवक फर्स्ट ग्रेड पेपर ले लियो पेपर ले लियो ऐसे करेंगे। तो भाई अगर ऐसी हालत है तो नौकरी लागेड़ो तो चाहे श्रावण का व्रत रख लियो और चाहे क्या का व्रत रख लियो, नौकरी लागेड़ो तो भाई औखो ही है। बाकी फिर भी महिलाओं को ऐसा लगता है, कुंवारी कन्याओं को कि श्रावण के सोमवार के व्रत रखेंगे तो भाई अच्छा वर मिलेगा, सुनो छोरो मिले समझदार। बाकी मेरा घना ही देखेड़ा है श्रावण का व्रत रखेड़ी छोरियां घनी देखेड़ी और टिंगर भी घना ही देखेड़ा जी कहूँ ब्याह हो बंग बाद में। तो ये ध्यान रखना कि श्रावण के महीने में सोमवार और सास बहू जो है वो एक साथ नहीं रहती हैं। इसके बाद में देखिए कि हम श्रावण के कृष्ण पक्ष की बात करें कि श्रावण का जो कृष्ण पक्ष होता है इसके अंदर कौन-कौन से त्योहार आते हैं। तो श्रावण के कृष्ण पक्ष में आपको सबसे पहले एक त्योहार ध्यान रखना है, नाग पंचमी। एक त्योहार आता है साथियों नाग पंचमी। और भाई पंचमी है, इसका मतलब क्या हुआ कि पांचू ने नाग पंचमी मनाई जाए, यानी कि श्रावण कृष्ण पंचमी को कौन सा त्योहार आएगा, तो श्रावण कृष्ण पंचमी को आएगा नाग पंचमी। इस दिन साथियों नागों की पूजा की जाती है। किसकी पूजा की जाती है? नागों की पूजा की जाती है। भाई सर्प जो होता है उस सर्प की पूजा की जाती है, नागों की पूजा की जाती है। और क्या होता है कि इनका जो मेला है साथियों, नागों का जो मेला है वो जालोर के अंदर बढ़ता है। कहां पे बढ़ता है? जालोर में बढ़ता है। नागों का जो मेला है वो लगेगा जालोर के अंदर, नागों का मेला जालोर के अंदर लगेगा। और नाग पंचमी आपकी कब आएगी? तो श्रावण कृष्ण पंचमी को कौन सी पंचमी आएगी? नाग पंचमी। आपको पता है कि नाग को मारने के लिए, सर्प को मारने के लिए जिस जानवर की आवश्यकता होती है उस जानवर का नाम क्या होता है भाई? तो उसका नाम होता है नेवड़ा। तो भाई नाग पंचमी हमने मना ली तो हमें निडर नवमी भी मनानी पड़ेगी। कौन सी नवमी? निडर नवमी। एक नवमी मनानी पड़ेगी साथियों जिसका नाम है निडर नवमी। और निडर नवमी यानी कि नवमी को आई तो हो जाएगा श्रावण कृष्ण नवमी को निडर नवमी। इस दिन नेवले की पूजा की जाती है। किसकी पूजा की जाती है? नेवले की पूजा की जाती है। नेवले की पूजा की जाती है साथियों किस दिन? तो निडर नवमी के दिन किसकी पूजा की जाती है? नेवले की पूजा की जाती है। श्रावण का पहला त्योहार है नाग पंचमी, दूसरा त्योहार है निडर नवमी। उसके बाद में आपको सिर्फ ध्यान रखना है हरियाली अमावस्या का। कौन सा त्योहार? तो हरियाली अमावस्या। और साथियों हरियाली अमावस्या जो है, हरियाली अमावस्या, ये हरियाली अमावस्या जो आएगी वो आपकी आएगी अमावस्या को। मेरा कहने का मतलब है कि ये आएगी पंद्रह को पुण्य को आएगी क्या? अमावस्या, हरियाली अमावस्या आएगी। और हरियाली अमावस्या क्यों महत्वपूर्ण है, इस बात को ध्यान रखना कि हरियाली अमावस्या इसलिए महत्वपूर्ण होती है कि जिस किसी महिला के बच्चा हुआ और जन्म लेते ही बच्चे की क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। वो महिला हरियाली अमावस्या का क्या रखेगी? व्रत रखेगी। कि जिस महिला को बच्चा हुआ और बच्चा होते ही स्वर्ग सिधार गया या बच्चा होते ही उसकी मृत्यु हो गई, तो वो महिला क्या रखेगी? व्रत रखेगी। कौन सा व्रत रखेगी? हरियाली अमावस्या का व्रत रखेगी। साथियों कौन सा व्रत रखेगी? हरियाली अमावस्या का व्रत रखेगी। इसी हरियाली अमावस्या के दिन एक स्थान आता है मांगलियावास।
मांगलिया वास, और ये मांगलियावास जो है ये अजमेर में है। कहां पे है? अजमेर में है। मांगलियावास अजमेर के अंदर कल्प वृक्ष मेला लगता है। कौन सा मेला लगता है साथियों? कल्प वृक्ष मेला लगता है। और कल्प वृक्ष मेला जो है वो मांगलियावास अजमेर को अजमेर में लगता है। और किस दिन लगता है? हरियाली अमावस्या के दिन लगता है। हरियाली अमावस्या के दिन लगता है। और इसी हरियाली हम अमावस्या के दिन ही आपको पता होगा कि जो विजय सिंह पथिक थे, जिनका नाम था विजय सिंह पथिक, विजय सिंह पथिक, इन विजय सिंह पथिक ने 1917 में किसान उपरमाल, किसान उपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की थी। किसान उपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की थी किसने? विजय सिंह पथिक ने हरियाली अमावस्या के दिन, जिसके सरपंच जो थे जिनका नाम था मन्ना जी पटेल। साथियों सरपंच किसको बनाया था? तो सरपंच बनाया था मन्ना जी पटेल को। और इस किसान उपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना हरियाली अमावस्या के दिन होती है। एक हमारा त्योहार आया नागपंचमी, नागों की पूजा की जाती है, मेला जालोर में लगता है। दूसरा आया निडरनवमी, इस दिन नेवलों की पूजा की जाती है। तीसरा है हरियाली अमावस्या, और इस दिन क्या होता है कि जिस महिला का बच्चा जन्म लेते ही मर जाता है वो महिला व्रत रखती है। और मांगलियावास अजमेर में इसी दिन कल्प वृक्ष मेला लगता है। और विजय सिंह पथिक ने, जो आपने बिजोलिया किसान आंदोलन पढ़ा होगा, और बिजोलिया किसान आंदोलन के जो आपने इसके अंदर विजय सिंह पथिक का नाम सुना होगा, जिसके बचपन का नाम था भूप सिंह, जो भागा हुआ एक क्रिमिनल था। इस विजय सिंह ने 1917 में किसान उपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की थी। उसके बाद में आता है साथियों अपने श्रावण का शुक्ल पक्ष। कौन सा पक्ष? शुक्ल पक्ष। भी श्रावण के शुक्ल पक्ष में सबसे पहले आती है श्रावण तीज। साथियों कौन सी तीज आती है? तो श्रावण तीज आती है। सबसे पहले जो है साथियों वो आएगी श्रावण तीज। और श्रावण तीज को अपन छोटी तीज भी कहते हैं। कौन सी तीज कहते हैं? छोटी तीज। ये वही तीज है जिसके लिए कहा जाता है ना कि तीज त्योहारा बावड़ी ले डूबी गणगौर, यानी इसी तीज से हिंदू त्योहार जो है वो शुरू होते हैं। भाई श्रावण तीज आई और श्रावण तीज जिसको छोटी तीज भी कहा जाता है। अब ध्यान रखना कि तीज की सवारी कहाँ की प्रसिद्ध है साथियों। तीज की जो सवारी है, तीज की सवारी जो है वो जयपुर की प्रसिद्ध है। तीज की सवारी कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की प्रसिद्ध है। किसकी सवारी? तीज की सवारी। भाई तीज की सवारी कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की प्रसिद्ध है। बिल्कुल आपको ऑफलाइन की तरह पढ़ाया जा रहा है। भाई अगर डिजिटल बोर्ड नहीं है इसलिए आप नहीं देख रहे हैं तो फिर कोई मैं इसका कुछ नहीं कर सकता। बाकी आपको पूर्णतः मैटर जो है वो अच्छे से मिलेगा। भाई बस इतना है कि डिजिटल बोर्ड नहीं है, बाकी सब कुछ अच्छे से चल रहा है, तो आप वीडियो को देखा करो। भाई श्रावण तीज जिसको छोटी तीज भी कहा जाता है, और इसकी जो सवारी है, तीज की सवारी जो है वो जयपुर की प्रसिद्ध है। साथियों श्रावण तीज से एक दिन पहले क्या आता है भी, तो एक दिन पहले सिंजारा आता है। क्या आता है? सिंजारा आता है। एक दिन पहले सिंजारा आता है। भी सिंजारा तो गुरुजी चेत में ही गलायो नहीं, हाँ जी चेत में भी सुंधारा आता है या सिंजारा आता है, और साथ में श्रावण के अंदर भी कौन सा क्या आता है? सिंजारा आता है। इसके अंदर <clears throat> जो लड़की होती है वो लहरिया चुनरी वह ओढ़नी ओढ़ती है, ओढ़नी ओढ़ती है। इसके अंदर जो लड़की होती है वो लहरिया चुनरी और ओढ़नी ओढ़ती है। कब? जिस दिन सिंजारा आता है, और सिंजारा श्रावण तीज से पहले दिन आता है। भाई किस दिन आता है? पहले दिन आता है श्रावण तीज के। उसके बाद में देखिएगा <clears throat> नेक्स्ट हमारा जो त्योहार है या मेला है वो कौन सा आएगा, तो नेक्स्ट हमारा आएगा भाई कल्याण जी का मेला। किसका मेला? तो कल्याण जी का, कल्याण जी का मेला। साथियों कल्याण जी का मेला, और कल्याण जी का मेला जो है वो श्रावण शुक्ल एकादशमी को बढ़ता है। कब बढ़ता है? एकादशमी। कहने का मतलब है कि ग्यारस के दिन किसका मेला लगता है? एक कल्याण जी का मेला लगता है। साथियों किसका मेला हो गया? कल्याण जी का मेला हो गया। और कल्याण जी जो है ये कष्ट रोग के उपकारक है। किसके? कष्ट रोग के उपकारक है। कष्ट रोग होता है कोड, कोड जानो, कष्ट रोग के उपकारक। कष्ट रोग के उपकारक कौन है? कल्याण जी। और ये भगवान विष्णु के अवतार है। भाई किसके अवतार है? भगवान विष्णु के अवतार है। भगवान विष्णु के अवतार माना जाता है किसको? कल्याण जी को। और साथियों इनका मेला जो है वो आ, आपका श्रावण शुक्ल एकादशमी को कहां पर बढ़ता है? डिग्गी टोंक में बढ़ता है। भाई कहां पे बढ़ेगा? डिग्गी टोंक। डिग्गी टोंक के अंदर कल्याण जी का मेला बढ़ता है। और श्रावण के अंदर जो अंतिम त्योहार है वो आएगा आपका रक्षा बंधन। रक्षा बंधन और रक्षा बंधन जो है ये आती है पूर्णिमा के दिन। किस दिन आती है साथियों? पूर्णिमा के दिन आती है। और रक्षा बंधन के दिन किसका जन्म होता है? तो रक्षा बंधन के दिन श्रवण कुमार का जन्म होता है। किसका? श्रवण कुमार का। श्रवण कुमार का जन्म होता है। और इसी श्रवण कुमार का जन्म रक्षाबंधन के दिन होता है। भाई रक्षाबंधन क्यों मनाई जाती है? रक्षाबंधन की शुरुआत कब से होती है? कहते हैं कि भाई एक बार एक राजा हुआ करते थे, यमन के राजा, जिनका नाम था राजा बलि। और बलि उस समय का सबसे शक्तिशाली राजा हुआ करता था। भगवान ने सोचा कि भाई बलि जो है वो इस समय का सबसे शक्तिशाली राजा है, क्यों ना हम बलि की परीक्षा लेते हैं। और भगवान विष्णु स्वयं बलि की परीक्षा लेने के लिए जाते हैं और अपना छोटा सा रूप धारण कर लिया था, बावन आंगड़, पूरा बावन ही आंगड़ लगे। अब आपको पता है कि भी जब बावन आदमी तो देख रहे हो ना, कि जब छोटे होते हैं तब तो पता नहीं चलता, लेकिन जब उम्र दराज हो जाते हैं तो बावन आंगल तो ऐसे होगा और बावन आंगल भी ये हो जाए, और जब चल रहे तो यहाँ गिंडी सी लाग वो करे है। तो भगवान विष्णु ने उस समय बावन आंगल का रूप धारण कर लिया और भगवान विष्णु जो है वो बलि की परीक्षा लेने के लिए गए। और भगवान विष्णु जैसे ही साधु का वेश धारण करके बलि की परीक्षा लेने के लिए जाते हैं तो बलि बड़ा प्रसन्न हुआ कि भाई आज साधु महात्मा आए हैं और इतना कद देखा कि माशाअल्लाह आपका कद भी क्या शानदार है। तो उनका बड़ा स्वागत किया। जब भगवान विष्णु का स्वागत किया तो भगवान विष्णु ने कहा कि भाई बलि मैं तेरे कने काम आया हूं। तो बलि ने कहा भाई महाराज बोलिए, आप आए हो और मेरे से काम है तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। बलि ने कहा जो मांगना है मांगिए महाराज, आपको मैं वचन देता हूं कि वचन से नहीं मुकरूंगा। भगवान ने कहा अरे नहीं नहीं नहीं, मेरे को ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, बस मेरे को तो तीन पाउंडा भूमि चाहिए। अब बावनों आदमी माशाअल्लाह क्या शरीर है और ऊपर से तीन ही पाउंडा भूमि मांगी। अब तीन पाउंडा नापे को बिंगो भी ऐसा तो होगा कि भी कितने आगे लेगा, तीन पाउंडा हम ज्यादा से ज्यादा इतना नाप सके। अब आपको पता है जैसे हम बात करें कि भी क्रिकेट की जो पिच होती है वो बाईस पाउंडा की है, ठीक है। अब जो कोई मेरे जितनी हाइट वालो बाईस पाउंडा नापे तो चौबीस लगाना पड़ा जब पूरी हुआ। तो अब भगवान विष्णु बावना और बावन ही आंगल और फिर भी वो तीन ही पाउंडा भूमि मांगने लग रहा। तो बलि ने कहा कि महाराज ये क्या मांगा आपने, आप जितना चाहो नाप सकते हो। भगवान ने कहा छाती राख भाई। भगवान ने ढाई पाउंडा में पूरी भूमि जी की बिन नाप दी। अब आधा पाउंडा जो था वो ऐसे लेकर खड़ा हो गया, बोले बोलो बलि इसको क्या रखूं? तो बलि ने कहा कि महाराज और तो कोई जगह है नहीं, आप मेरी छाती पे रख दो, भाई देह पे रख दो। जैसे भगवान ने उसकी देह पे पैर रखा तो भगवान ने वहां पे कहा था कि भी बलि तुम, मैं जैसे तुम्हारे शरीर पर पैर रखूंगा तो तुम पाताल लोक में चले जाओगे। बलि ने कहा आप चिंता क्यों करते हो, पर मेरे को एक वचन दे दो। अब भगवान यहां पे उसको वचन दे देता है। तो उसने कहा कि जब तक मैं वापस न आऊं तब तक आप मेरे इस पूरे के पूरे लोक की रक्षा करोगे, यानी रुखाली करोगा, चौकीदार पहरेदार बिया करना पड़ेगा। भगवान फंस गयो। भगवान ने जैसे उसकी देह पे पैर रखा वो पाताल में चला गया। भगवान के पास में एक बड़ी लाठी और भगवान चारों ओर क्या लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं। कई दिन हो गए, लक्ष्मी माता को पता चला कि भी भगवान काफी दिन हो गए भगत की परीक्षा लेने के लिए गए थे, आए नहीं, क्या हुआ? नारद को भेजा। नारद जी नारा, नारायण नारायण करते हुए इधर उधर घूमकर आए और वापस आकर लक्ष्मी को कहा कि माते भगवान अब वापस नहीं आएंगे, मुझे तो लगता है कि धारिया चूड़ी काट के खूंटी टांग दो चे। क्या क्या हुआ कि बलि के यहां गुलामी कर रहे हैं वो, बलि के यहाँ चौकीदार पहरेदार बन गए हैं वो।
तो बोला उसको वापस कैसे लाएं? तो कहते हैं कि भाई, अ, सरस्वती माता जो, लक्ष्मी माता जो थी वो स्वयं उस दिन रक्षाबंधन की तरह जो थाली के अंदर जो जितने भी रक्ष, राखी होती है या रोली मोली जो भी होता है वो लेके पाताल लोक में जाती है और वहां पर जाकर बलि को अपना भाई बनाती है और बलि को कहती है कि भाई मुझे एक आप मतलब कोई चुंदड़ी वगैरह मांग, मांगती है बहन, और उसमें क्या होता है कि वो सब कुछ मांग लेती है, पूरी की पूरी सृष्टि मांग लेती है। इसलिए बलि कहता है कि भाई इतना तेरे भाई की औकात को नहीं, नहीं पाताल लोक में बैठे हो, कोई सस्ती सी मांग ले तो ले दूंगा। तो वहां पे वो क्या होता है कि उससे बलि वो नहीं लाकर दे पाता है, जिसके कारण वो कहती है कि भाई चलो और तो छोड़ते लो जीजो जी के अंदर ऊपर उखाड़ी खातर राख राख के बिन छोड़ लाडी। तब से क्या होता है कि आज तक हम रक्षाबंधन का त्योहार जो है वो मनाते हैं और ये श्रावण पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। इस दिन श्रवण कुमार का जन्म हुआ था। अब श्रवण कुमार के लिए हर माता पिता को लगता है मेरो बेटो श्रवण कुमार जी है। अब श्रवण कुमार जी बेटो क्या भी होना चाहिए भाई, चलो ठीक है, आजकल के बच्चे कौन से माड़े हैं, सब अच्छे ही है। उस समय श्रवण कुमार के पास में ज्यादा कुछ अर्थव्यवस्था उसकी अच्छी नहीं थी, आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, इसलिए उसने क्या किया, एक लाठी लिया, उसमें झोली बांध ली और अपने माता पिता को बिठा लिया। आजकल वाले बच्चे बेचारे फॉर्चूनर में लेके घूम रहे, फिर भी माता पिता कहते हैं श्रवण कुमार जी शो अब बेटो को नहीं हुए, तो चाहे कुछ कि तो भी कुछ भी कर लो चाहे। <clears throat> तो यहाँ पे श्रावण पूर्णिमा के दिन क्या होता है, श्रावण पूर्णिमा के दिन रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जाता है। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद में अपन नेक्स्ट भाद्रपद महीने की बात करेंगे। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब अपन आगे बढ़ते हैं। अगला अपना जो महीना होगा साथियों वो है भाद्रपद महीना। नेक्स्ट हम जिस महीने की बात करेंगे वो सबसे ज्यादा मुझे लगते हैं कि इसी भाद्रपद महीने के त्योहार जो है वो है और महत्वपूर्ण भी है भाद्रपद महीने के त्योहार। तो नेक्स्ट जो हमारा महीना होगा जिसका नाम है भाद्रपद माह के त्योहार, भाद्रपद माह। और साथियों भाद्रपद माह को भी हम दो पार्टों में बांटकर पढ़ेंगे। एक तो हमारा पार्ट कृष्ण पक्ष और दूसरा हमारा जो पार्ट है वो हो जाएगा शुक्ल पक्ष। तो एक तो कृष्ण पक्ष को पढ़ेंगे और दूसरे साथियों शुक्ल पक्ष को पढ़ेंगे। कृष्ण पक्ष के त्योहारों की अपन बात करें तो कृष्ण पक्ष के त्योहारों में सबसे पहले हम जिस त्योहार को पढ़ेंगे वो है हमारा बड़ी तीज। साथियों कौन सा त्योहार पढ़ेंगे? बड़ी तीज पढ़ेंगे। सबसे पहले कौन सी तीज पढ़ेंगे? बड़ी तीज पढ़ेंगे। और बड़ी तीज यानी कि तृतीया को आती है। कब आती है? भाद्रपद कृष्ण तृतीया को आएगी। और बड़ी तीज जो है साथियों, इस बड़ी तीज को हम कजली तीज भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? हम कजली तीज भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? कजली तीज कहते हैं। इसी को हम सातुड़ी तीज कहते हैं। क्या कहते हैं? सातुड़ी तीज भी कहते हैं। और इसी को हम बूढ़ी तीज भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बूढ़ी तीज। अब देखिएगा कि जो ये कजली तीज, सातुड़ी तीज, बूढ़ी तीज जो है, इसका मेला कहाँ पे लगता है? तो साथियों इसका जो मेला है वो लगेगा बूंदी के अंदर। कहाँ पे लगेगा? बूंदी के अंदर। यानी भाद्रपद कृष्ण तृतीया को हमारा त्योहार कौन सा आता है? तो भाद्रपद कृष्ण तृतीया को जो हमारा त्योहार है साथियों वो आएगा बड़ी तीज, सातुड़ी तीज और कजली तीज। बड़ी तीज, सातुड़ी तीज और कौन सी तीज आएगी? कजली तीज आएगी साथियों। और इसका जो मेला है वो कहां पे भरता है? तो इसका मेला बूंदी के अंदर भरेगा। उसके बाद में देखिएगा बड़ी तीज, सातुड़ी तीज और कजली तीज पड़ा। उसके बाद में नेक्स्ट कौन सा त्योहार आता है? तो नेक्स्ट साथियों हमारा त्योहार आएगा ऊब छठ। कौन सी छठ है? ऊब छठ। ऊब छठ मतलब कि भाद्रपद कृष्ण छठ को आएगी। और ऊब छठ के अंदर क्या होता है कि इस छठ को जो कुंवारी कन्याएं होती है, कुंवारी कन्या जो होती है, ये कुंवारी कन्या व्रत रखती है। कुंवारी कन्या क्या रखती है भाई? व्रत रखती है। ऊब छठ के दिन कुंवारी कन्याएं जो होती है वो व्रत रखती है, दिन भर उपवास रखती है, खड़ी रहती है और शाम को चंद्रमा को देखकर खाना खाती है। भाई ई टाइम सूर्य तो खुडू ले, बाकी चंद्रमा देख के टाइम के करे तो ये अपना उपवास जो है वो तोड़ती है या खाना खाती है। ये होती है साथियों ऊब छठ। ऊब छठ के बाद में एक और त्योहार आता है, वो है हल छठ। कौन सी छठ है? हल छठ। और साथियों हल छठ, हल भाई कौन रख तो, तो सारा बेरो है, हल तो भगवान कृष्ण का भाई बलराम रखता था। तो हल छठ के दिन क्या होता है? भगवान बलराम का जन्मदिन, भगवान बलराम का जन्मदिन। तो भगवान बलराम का जन्म जो है वो किस दिन हुआ था? हल छठ के दिन हुआ था। इस दिन साथियों किसकी पूजा की जाती है? हल की पूजा की जाती है। साथियों किसकी पूजा की जाती है? हल की पूजा की जाती है। किस दिन की जाती है हल की पूजा? हल छठ के दिन। और हल छठ के दिन किसका जन्मदिन मनाया जाता है? भाई किंगो बर्थडे आया हल छठ वाले दिन, तो बलराम का हैप्पी वाला बर्थडे आता है। उसके बाद में देखिएगा हल छठ के बाद में नेक्स्ट जो त्योहार आता है हमारा वो आता है कृष्ण जन्माष्टमी। साथियों कौन सा? कृष्ण जन्माष्टमी।
जन्माष्टमी। साथियों कृष्ण जन्माष्टमी जो है वो आएगी अष्टमी के दिन। इस दिन क्या होता है, कृष्ण जन्माष्टमी के दिन भगवान कृष्ण का जन्म होता है। किसका जन्म होता है? तो भगवान कृष्ण का जन्म होता है। भगवान कृष्ण का जन्म किस दिन होता है? तो भगवान कृष्ण का जन्म कृष्ण जन्माष्टमी के दिन होता है। इसी कृष्ण जन्माष्टमी के दिन आप एक चीज और ध्यान रखना कि केसरिया कंवर का मेला लगता है। किसका मेला लगता है? केसरिया कंवर का मेला लगता है। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन केसरिया कंवर का मेला लगता है। और साथियों ये मेला जो है वो दो जगह होगा, एक तो होगा ददरेवा के अंदर, कहां पे? तो ददरेवा के अंदर, और दूसरा हो जाएगा ब्रह्मसर में। दूसरा हो जाएगा ब्रह्मसर में। एक ददरेवा चूरू के अंदर लगता है और दूसरा ब्रह्मसर हनुमानगढ़ के अंदर। ये दो मेले लगते हैं केसरिया कंवर के मेले। और किस दिन लगते हैं? कृष्ण जन्माष्टमी के दिन। उसके बाद में इसी दिन आपको ध्यान रखना है कि जो शक्कर पीर है, कौन से पीर है? शक्कर पीर। और शक्कर पीर को ही हम नरहड़ पीर कहते हैं। क्या कहते हैं? तो शक्कर पीर को ही हम नरहड़ पीर कहते हैं। और इनकी दरगाह जो है साथियों वो है चिड़ावा के अंदर। कहां पे है? चिड़ावा में। और चिड़ावा साथियों कहां पे है? झुंझुनू में है। कहां पे है? झुंझुनू में है। चिड़ावा झुंझुनू के अंदर इनका उर्स लगता है। उर्स का मतलब होता है साथियों मेला। क्या होता है? मेला। तो शक्कर पीर या नरहड़ पीर का जो उर्स है वो चिड़ावा के अंदर लगता है। भाद्रपद कृष्ण अष्टमी यानी कि कृष्ण जन्माष्टमी के दिन लगता है। इसी दिन केसरिया कंवर का मेला लगता है। केसरिया कंवर का मेला लगता है। इसके बाद में आती है साथियों गोगा नवमी। कौन सी नवमी? तो गोगा नवमी। और गोगा नवमी यानी कि भाद्रपद कृष्ण नवमी। और इस दिन साथियों गोगा जी का मेला लगता है। किसका मेला लगता है? तो गोगा जी का मेला। और गोगा जी का मेला भी आपको पता है कितनी जगह भरेगा? दो जगह, एक तो गोगा जी की धुरमेड़ी और एक गोगा जी की शीश मेड़ी। शीश मेड़ी ददरेवा चूरू के अंदर है और धुरमेड़ी गोगा मेड़ी नोहर हनुमानगढ़ के अंदर है। गोगा मेड़ी नोहर हनुमानगढ़ के अंदर है। तो गोगा नवमी के दिन किसका मेला भरता है? गोगा जी का मेला भरता है साथियों। उसके बाद में गोगा नवमी के बाद में अगला जो अपना त्योहार आता है साथियों वो है बच्छ बारस। कौन सा आता है? बच्छ बारस। बच्छ बारस। और बच्छ बारस यानी कि बारस के दिन आती है। और इस दिन गाय के बछड़े की पूजा की जाती है। भाई किसकी पूजा की जाती है? गाय के बछड़े की पूजा। और गाय के बछड़े की पूजा बच्छ बारस के दिन की जाती है। भाई किस दिन करेंगे? बच्छ बारस के दिन करेंगे। और उसके बाद में आती है साथियों सतिया अमावस्या। कौन सी अमावस्या? तो सतिया अमावस्या। और सतिया अमावस्या के दिन जो है वो सती माता की पूजा की जाती है। और वो भी कौन सी सती?
रानी सती की पूजा की जाती है, जिसका जो मूल नाम था वो तो नारायणी बाई था और उनके पति का नाम था तनधन दास या तनसुख दास था उनके पति का नाम। और जैसे ही रानी सती के पति की मृत्यु हो जाती है तो उसके पति की मृत्यु होते ही रानी सती उसके पीछे सती हो जाती है। और भाई वो जो रानी सती थी वो देवी के रूप में पूजी जाने लगी और उसका मेला या उसकी पूजा जो है वो सतिया अमावस्या के दिन होती है। और साथियों ध्यान रखिएगा कि होती कहाँ पे है, झुंझुनू में होती है। कहां पे होती है? झुंझुनू में। किसकी पूजा होती है? तो रानी सती की पूजा होती है। भाई सती होना राजस्थान के अंदर एक क्या थी, परंपरा थी। सती होना राजस्थान में एक परंपरा हुआ करती थी और ये परंपरा ऐसी चलती आ रही है। लेकिन सती प्रथा को अठारह सौ उनतीस के अंदर राजा राम मोहन राजा राम मोहन राय के प्रयासों से विलियम बेंटिक ने इस पर रोक लगा दी थी। लेकिन फिर भी क्या होता है कि ये एक धर्म था, पत्नी का धर्म हुआ करता था कि वो अपने पति के साथ में सुहागण ही मर जाए। भाई सुहागण जो थी वो अपने पति के साथ में जलकर राख हो जाती थी। एक बार क्या होता है कि एक किसी व्यक्ति की मृत्यु हुई और बिंगी जी की लुगाई बा बोली मैं सती होऊंगा। तो गांव वालों ने समझाया, बोले बेटा सती होना कोई अच्छी बात नहीं है, मत तो आप सती, क्योंकि सती प्रथा पर रोक लग चुकी है, राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा पर रोक लगा दी है। वो महिला कहती है कि नहीं नहीं, मेरा पति और मेरे पति बाद में मैं क्या करूं अटे जी के, इससे अच्छा तो ये है कि मैं सती हो जाती हूँ। गांव वालों ने बड़ा समझाया लेकिन वो महिला मानी को नहीं। तब गांव वालों ने कहा रे चलो कोई बात नहीं, इन थे आपने चिता के ऊपर बिठाओ। अब इन अच्छी तरह तैयार हो गए, आगे एकदम सुहागण बागण बन गए, चिता के ऊपर आंख मीच के बैठ गई। अब जैसे ही उस चिता को आग लगाई तो भी चिता को लगे धुआं, उसको धुआं लगता है तो वह पहला तो धुआं का कपड़ा कपड़ा थोड़ा बहुत बढ़िया, फिर थोड़ी थोड़ी चामड़ी बढ़ने लगी। जी चामड़ी के सारा आग लगी तो सती माता खड़ी हो गए, जानती रही। अब सती माता बठू टप गई। अब पूरे गांव को लगता है कि वो सती माता जो थी वो वास्तव में क्या हो गई थी, सती हो गई थी। अब पूरा गांव सती माता सती माता सती माता के नाम से उसकी पूजा करता है। लेकिन उसके दो लड़के थे, कहते हैं कि वो दो लड़के जो थे वो भी माता पिता दोनों की मृत्यु हो गई तो वो क्या करेंगे। वो गांव की गाय भैंस बकरी चराया करते थे। एक दिन घूमते घूमते वो उनको काफी भूख लगी हुई थी, तो उन्होंने सोचा कि हम किसी के घर से खाना मांग कर लाते हैं। और वो पास में एक सरदार का घर था, उसके घर में गए। और जैसे उसके घर में जाते हैं तो वही महिला जो उनकी माता हुआ करती थी वो उस सरदार के घर में बैठी थी। उस औरत ने पहचान लिया, बोले बेटा मैं तुम्हारी मम्मी हूँ, बोलो क्या चाहिए आपको, खाना वाना खिलाऊं। लड़कों ने वहां पे पानी भी नहीं पिया और वापस आ गए। गांव वाले सती माता की पूजा करते, वो दोनों लड़के नहीं करते। गांव वालों ने कहा कि तुम्हारी माँ थी, हम सब लोग इस सती माता की पूजा करते हैं, तुम लोग क्यों नहीं करते? बोला जिस सती माता की आप पूजा करते हो ना, उस सती माता को हम एक सरदार के घर में देखे और छोटा छोटा सतिया और भी घना फिरा, यानी छोटा छोटा टाबर और निराई हो रहा भी तो वह कोई सती माता सती माता को नहीं है, लेकिन हाँ परंपरा जरूर थी, परंतु ये रानी सती है और इसकी वास्तव में पूजा होती है साथियों झुंझुनू के अंदर सती माता की पूजा, और इसकी पूजा होती है अपने भाद्रपद अमावस्या के दिन होती है। भाद्रपद अमावस्या के दिन किसकी पूजा होती है? तो रानी सती की पूजा होती है, जिसका मूल नाम नारायणी बाई था और तनसुख दास उसके पति का नाम था। साथियों बड़ी तीज हमने पढ़ा, और बड़ी तीज कजली तीज भी इसी को कहा जाता है, सातुड़ी तीज भी इसी को कहा जाता है, बूढ़ी तीज भी इसी को कहा जाता है। इसका मेला बूंदी में भरता है साथियों, कहां पे भरेगा? बूंदी में। उसके बाद में हमने पढ़ा ऊब छठ। कौन सी छठ है? ऊब छठ। ऊब छठ जो है इस दिन कुंवारी कन्या दिन भर खड़ी रहकर उपवास रखती है और शाम को चंद्रमा के दर्शन करके खाना खाती है। उसके बाद में है हल छठ। इसमें क्या होता है कि भगवान बलराम का जन्म हुआ था इस दिन और हल की पूजा की जाती है और कहते हैं कि भगवान बलराम की लुगाई जी की बड़ी लंबी होती है और बन हड़ हड़ लगा के भी छोटी भी कर ली है। कृष्ण जन्माष्टमी, कृष्ण जन्माष्टमी जो है इस दिन भगवान कृष्ण का जन्म होता है और इसी दिन केसरिया कंवर का मेला लगता है। एक ददरेवा के अंदर लगेगा और दूसरा ब्रह्मसर में लगेगा। उसी दिन क्या होता है, कृष्ण जन्माष्टमी के दिन शक्कर पीर नरहड़ वाले पीर बाबा जो है उनका चिड़ावा झुंझुनू के अंदर उर्स लगता है। उर्स का मतलब मेला होता है साथियों, क्या मेला होता है, ठीक है। उसके बाद में है गोगा नवमी। गोगा नवमी को गोगा जी का मेला लगता है, गोगा जी का मेला लगता है। ये भी ददरेवा और आपके एक लगेगा गोगा मेड़ी के अंदर। इसके बाद में है बछ बारस, इस दिन बछड़े की पूजा की जाती है। उसके बाद में है सतिया अमावस्या, और सतिया अमावस्या का जो पूजा है वो साथियों झुंझुनू के अंदर सती माता की पूजा की जाती है। उसके बाद में आता है भाई शुक्ल पक्ष, भाद्रपद शुक्ल पक्ष। भाई भाद्रपद शुक्ल पक्ष की अपन बात करें तो भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से लेकर, भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से लेकर साथियों एकादशी, भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से लेकर एकादशी तक किसका मेला लगता है? रामदेव जी का मेला लगता है साथियों। किसका मेला लगेगा? रामदेव जी का मेला लगेगा। और रामदेव जी का सबसे बड़ा जो मेला है वो साथियों रुणेचा के अंदर लगता है और रुणेचा जैसलमेर के अंदर है। भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से लेकर एकादशमी तक किसका मेला भरेगा? रामदेव जी का मेला भरेगा। तो पहला ही अपना त्योहार शुक्ल पक्ष को रामदेव जी का मेला आ जाएगा। उसके बाद में साथियों आती है हरतालिका तीज। कौन सी? हरतालिका तीज। और हरतालिका तीज जो होती है इस दिन शिव व पार्वती की पूजा की जाती है और ये आती है भाद्रपद शुक्ल तृतीया को। भाद्रपद शुक्ल तृतीया को कौन सा त्योहार आता है? हरतालिका तीज आती है। कौन सी तीज आती है? हरतालिका तीज आती है, भाद्रपद शुक्ल तृतीया को आती है। उसके बाद में हरतालिका तीज के बाद में साथियों आती है गणेश चतुर्थी। कौन सी चतुर्थी? गणेश चतुर्थी।
साथियों गणेश चतुर्थी जो है, इस गणेश चतुर्थी का यानी गणेश चतुर्थी जो है ये भी आपकी कब आती है? भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को आएगी। भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को आएगी। इसको अपन चतरा चौथ कहते हैं। कौन सी चौथ कहते हैं? चतरा चौथ कहते हैं। चतरा चौथ कहते हैं। इस दिन गणेश जी की पूजा की जाती है। भाई किसकी पूजा की जाती है? गणेश जी की पूजा की जाती है। अब गणेश जी के कई मंदिर आते हैं, उनको भी आपको ध्यान रखना है। जैसे एक नंबर पे आता है रणत भंवर का गजानंद मंदिर। रणत भंवर का गजानंद मंदिर। साथियों रणत भंवर का गजानंद मंदिर, जिसको अपन त्रिनेत्र गणेश मंदिर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिनेत्र गणेश मंदिर कहते हैं। और साथियों गजानंद मंदिर या त्रिनेत्र गणेश मंदिर जो है ये हो जाएगा रणथंबोर के दुर्ग में, और रणथंबोर का दुर्ग है सवाई माधोपुर में। कहां पे हो जाएगा? सवाई माधोपुर में। रणथंबोर के दुर्ग में त्रिनेत्र गणेश मंदिर या रणथंभौर का गजानंद मंदिर है, जिसको अपन क्या कहते हैं भाई? त्रिनेत्र गणेश मंदिर कहते हैं। ये आपका हो जाएगा सवाई माधोपुर में। दो नंबर पे आते हैं कि खड़ा गणेश जी कहां का प्रसिद्ध है। तो खड़ा गणेश मंदिर जो है या खड़ा गणेश जी जो है ये हो जाएंगे साथियों कोटा के। कहां के हो जाएंगे? कोटा के। खड़ा गणेश जी कहां का है? कोटा का है। भाई खड़ा कहां का है? कोटा का है। उसके बाद में तीन नंबर पे ध्यान रखना बाजना गणेश जी, और ये बाजना गणेश जी जो है साथियों, ये बाजना गणेश जी हो जाएंगे आपके सिरोही के। कहां के हो जाएंगे? सिरोही के। बाजना गणेश जी कहां के प्रसिद्ध है? सिरोही के प्रसिद्ध है। उसके बाद में ध्यान रखिएगा नाचना गणेश जी। कौन से गणेश जी? नाचना गणेश जी। और साथियों नाचना गणेश जी अलवर के प्रसिद्ध है। कहां के प्रसिद्ध है? अलवर के प्रसिद्ध है। कौन से गणेश जी? नाचना गणेश जी। भाई नाचना गणेश जी कहां के प्रसिद्ध है? अलवर के प्रसिद्ध है। उसके बाद में पांच नंबर पे ध्यान रखिएगा बोहरा गणेश जी। कौन सा गणेश जी? बोहरा गणेश जी। और साथियों बोहरा गणेश जी जो है ये आपके हो जाएंगे उदयपुर के। कहां के है? उदयपुर के। बोहरा गणेश जी कहां के प्रसिद्ध है? उदयपुर के प्रसिद्ध है। इसके बाद में एक आता है गढ़ गणेश जी। गढ़ गणेश जी। और साथियों गढ़ गणेश जी जो है ये आपके हो जाएंगे जयपुर के। कहां के है? जयपुर के। गढ़ गणेश जी कहां के है? जयपुर के। और एक और ध्यान रखिएगा, ये है साथियों मोती डूंगरी। कौन सा? मोती डूंगरी। और मोती डूंगरी गणेश जी भी कहां के होंगे? जयपुर के होंगे। भाई कहां के? जयपुर के।
तो गणेश चतुर्थी भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को आती है। इस दिन क्या होता है कि गणेश जी की पूजा की जाती है और इसी को साथियों अपन चतरा चौथ कहते हैं। रणत भंवर का गजानंद मंदिर या त्रिनेत्र गणेश मंदिर जो है वो रणथंभौर के दुर्ग सवाई माधोपुर में पड़ता है। उसके बाद में खड़ा गणेश जी कोटा के प्रसिद्ध है, बाजना गणेश जी सिरोही के प्रसिद्ध है, नाचना गणेश जी अलवर के प्रसिद्ध है, बोहरा गणेश जी उदयपुर के प्रसिद्ध है, गढ़ गणेश जी जयपुर के हैं और मोती डूंगरी ये भी जयपुर के है। साथियों चतरा चौथ के बाद में कौन सी पंचमी आएगी? तो चतरा चौथ के बाद में नेक्स्ट त्योहार आएगा साथियों अपना ऋषि पंचमी। कौन सी पंचमी? ऋषि पंचमी। और ये ऋषि पंचमी भाद्रपद शुक्ल पंचमी को आती है। ऋषि पंचमी कब आएगी? भाद्रपद शुक्ल पंचमी को। इस ऋषि पंचमी के बाद में साथियों आपको ध्यान रखना है देवनारायण जी का मेला, देवनारायण, देवनारायण जी का मेला। और देवनारायण जी का जो मेला है साथियों ये लगता है भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को। भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को देवनारायण जी का मेला लगता है। भाई इतने आप पहले देखो, इसको मैं दोबारा रिपीट करवा देता हूं, उसके बाद में नीचे नहीं आएंगे इसलिए इनको पहले मिटा देंगे, उसके बाद में आगे अपन बात कर लेंगे। देखिए बड़ी तीज, इसको कजली तीज, सातुड़ी तीज और बूढ़ी तीज भी कहते हैं। इसका मेला बूंदी में बढ़ता है। ऊब छठ, इस दिन कुंवारी कन्याएं दिन भर उपवास रखती है और शाम को चंद्रमा को देखकर खाना खाती है। हल छठ, भगवान बलराम का जन्मदिन मनाया जाता है, हल की पूजा की जाती है। कृष्ण जन्माष्टमी अष्टमी के दिन आएगी और भगवान कृष्ण का इसी दिन जन्म होता है। केसरिया कंवर का मेला लगता है, शक्कर पीर का मेला लगता है। गोगा नवमी नवमी को आती है। बच बारस बछड़े की पूजा बारस के दिन।
तो पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं। तो पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, क्योंकि इसके बाद में इसका जो आगे का मैटर है वो यहाँ पे लिख देते हैं, तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। तो इसको मैं मिटा देता हूं, उसके बाद में जो शुक्ल पक्ष के आगे के त्योहार है वो मैं इस साइड लिखूंगा, क्योंकि आगे नीचे जगह कम है। देखिएगा, अब ये हमारा कृष्ण पक्ष वाला जो मैटर था ये तो आपने नोट कर लिया। उसके बाद में हम शुक्ल पक्ष वाले को आगे बढ़ाते हैं कि हमने पढ़ा कि देवनारायण जी का जो मेला है वो सप्तमी को लगता है। देवनारायण जी का मेला भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को लगता है। उसके बाद में नेक्स्ट जो हमारा त्योहार आता है वो आता है भरतहरि का मेला। और साथियों भरतहरि का जो मेला है वो भाद्रपद शुक्ल सप्तमी और अष्टमी को बढ़ता है। भरतहरि का मेला भाद्रपद शुक्ल सप्तमी और अष्टमी को बढ़ता है।
भरतहरि जी जो थे ये उज्जैन के राजा थे। साथियों कहाँ के राजा थे? उज्जैन के राजा थे, ये उज्जैन के राजा थे। और इनके जो गुरु थे, गुरु का नाम था गोरखनाथ। गोरखनाथ भरतहरि के गुरु का नाम था साथियों गोरखनाथ। और ये राजा कहाँ के थे? उज्जैन के राजा थे। भरतहरि की गुफा भी याद रख सकते हो आप। और भरतहरि की गुफा एक तो हो जाएगी साथियों आबू के अंदर, और आबू है सिरोही के अंदर, दूसरा हो जाएगी पुष्कर में। एक तो इसकी गुफा है आबू में और दूसरी इसकी गुफा कहां पे हो जाएगी? पुष्कर में। पुष्कर है अजमेर में। उसके बाद में देखिए भरतहरि जो थे, इन भरतहरि ने कई ग्रंथ लिखे हैं साथियों। उन ग्रंथों के नाम भी आप ध्यान रखना कि भरतहरि ने ग्रंथ कौन-कौन से लिखे हैं। तो भरतहरि के ग्रंथ आते हैं, एक तो आता है नीति शतक। साथियों कौन सा है? नीति शतक। इसके अलावा एक आता है श्रृंगार शतक, एक आता है वैराग्य शतक, वैराग्य शतक। ये जो ग्रंथ है नीति शतक, श्रृंगार शतक और वैराग्य शतक, ये किसके द्वारा लिखे गए हैं? तो ये भरतहरि के द्वारा लिखे गए हैं। और साथियों इनका मेला जो है वो भाद्रपद शुक्ल सप्तमी और अष्टमी को लगता है। <coughs> देखिए भरतहरि के मेला, मेले के बाद में आपको पढ़ना है राधा अष्टमी। नेक्स्ट जो हमारा त्योहार आएगा वो आएगा राधा अष्टमी। और साथियों राधा अष्टमी जो है, इस राधा अष्टमी यानी कि अष्टमी को आएगी, और राधा अष्टमी के दिन जो राधा जी थे उनका जन्म होता है राधा अष्टमी के दिन। और राधा जी का जो मेला है साथियों वो सलेमाबाद के अंदर लगता है। मेला कहां पे लगता है? सलेमाबाद में लगता है। और सलेमाबाद साथियों अजमेर में है। कहां पे है? अजमेर में। राधा जी का मेला सलेमाबाद अजमेर में राधा अष्टमी के दिन लगता है, यानी भाद्रपद शुक्ल अष्टमी को लगेगा। और इसी दिन साथियों निम्बारक संप्रदाय का, निम्बारक संप्रदाय का मेला लगता है, निम्बारक संप्रदाय का मेला। तो ध्यान रखिएगा कि निम्बारक संप्रदाय का जो मेला है वो राधा अष्टमी के दिन लगता है। किस दिन लगता है? राधा अष्टमी के दिन। कौन से संप्रदाय का मेला लगता है? तो राधा अष्टमी के दिन निम्बारक संप्रदाय का मेला लगता है। उसके बाद में नेक्स्ट जो है साथियों आपको ध्यान रखना है, राधा एका अष्टमी आ गई, उसके बाद में आपको नेक्स्ट जो त्योहार है वो ध्यान रखना है निर्जला, सॉरी निर्जला नहीं, निर्जला तो हो गई थी ज्येष्ठ में, जल झूलनी एकादशमी, जल झूलनी इससे पहले तो तेजा दशमी पढ़ो आप, सॉरी थोड़ी मिस्टेक होगी। देखो हाँ, राधा अष्टमी, उसके बाद में आपको नेक्स्ट त्योहार पढ़ना होगा तेजा दशमी। और तेजा दशमी साथियों दशमी को आएगी। इस दिन तेजा जी का मेला लगता है। किसका मेला लगता है? तेजा जी का मेला लगता है। और साथ में जो खेजड़ी वृक्ष होता है, इस खेजड़ी वृक्ष का जो मेला है, खेजड़ी वृक्ष मेला, ये खेजड़ी वृक्ष मेला भी साथियों तेजा दशमी के दिन लगेगा। और इसी दिन साथियों विश्वकर्मा जयंती आती है। विश्वकर्मा जयंती, विश्वकर्मा जयंती किस दिन आती है? तो तेजा दशमी के दिन आती है। और इसी दिन साथियों खेजड़ी वृक्ष की पूजा की जाती है। कौन से वृक्ष की पूजा? खेजड़ी के वृक्ष की पूजा की जाती है। उसके बाद में आएगी भाई जल झूलनी एकादशमी। जल झूलनी एकादशमी, और जल झूलनी एकादशमी आती है भाद्रपद शुक्ल ग्यारस को। और इसी दिन लगता है सांवरिया सेठ का मेला, सांवरिया सेठ का मेला। और सांवरिया सेठ का मेला जो है वो लगता है साथियों भाद्रपद शुक्ल एकादशमी को। उसके बाद में आपको ध्यान रखना है साथियों अनंत चतुर्दशी। और अनंत चतुर्दशी कहने का मतलब है चौदस, और चौदस को अनंत वाला व्रत रखा जाता है। ये आपके श्रावण के शुक्ल पक्ष के त्योहार। सबसे पहले तो रामदेव जी का मेला, उसके बाद में हरतालिका तीज, फिर गणेश चतुर्थी यानी चतरा चौथ, रणथंभौर का गजानंद मंदिर या त्रिनेत्र गणेश मंदिर रणथंभौर का प्रसिद्ध है, खड़ा गणेश जी कोटा के प्रसिद्ध है, बाजना गणेश जी सिरोही के प्रसिद्ध है, नाचना गणेश जी अलवर के प्रसिद्ध है, <clears throat> बोहरा गणेश जी उदयपुर के प्रसिद्ध है, गढ़ गणेश जी जयपुर के प्रसिद्ध है, मोती डूंगरी भी जयपुर के है। और उसके बाद में ऋषि पंचमी आती है पंचमी को, देवनारायण जी का मेला सप्तमी को लगता है, भरत हरि का मेला सप्तमी और अष्टमी को अलवर के अंदर लगता है। साथियों कहां पे होगा? अलवर में। उज्जैन के राजा थे, गुफा गुरु का नाम था गोरखनाथ, गुफा है आबू और पुष्कर में, ग्रंथ है श्रृंगार शतक, नीति शतक और वैराग्य शतक। राधा अष्टमी, राधा जी का मेला सलेमाबाद के अंदर लगता है। इसी दिन निम्बारक संप्रदाय का मेला लगता है। उसके बाद में है तेजा दशमी, उसके इसी दिन खेजड़ी वृक्ष की पूजा, खेजड़ी वृक्ष मेला लगता है। और इसी दिन विश्वकर्मा जयंती आती है, जल झूलनी एकादशमी, और इसी दिन सांवरिया सेठ का मेला लगता है। उसके बाद में है अनंत चतुर्दशी। अब जल्दी से इसका लो स्क्रीनशॉट, उसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं।
तो आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब अपन पढ़ते हैं नेक्स्ट हमारा जो त्योहार होगा वो आश्विन, आश्विन माह का त्योहार, जिसको अपन आसोज कहते हैं या आश्विन। तो आश्विन माह के त्योहार पढ़ेंगे। नेक्स्ट जो हमारा है वो है आश्विन माह। और साथियों आश्विन माह को भी अपन उसी प्रकार से डिवाइड करेंगे दो पार्टों में। एक तो आएगा भाई कौन सा पक्ष, कृष्ण पक्ष। दूसरा कौन सा पक्ष आएगा, तो दूसरा आ जाएगा जी शुक्ल पक्ष। कौन सा पक्ष है? शुक्ल पक्ष। कृष्ण पक्ष में आश्विन माह में आपको ध्यान रखना है कि प्रतिपदा से लेकर अमावस्या तक, प्रतिपदा से लेकर अमावस्या तक भाई क्या आते हैं, श्राद्ध आते हैं। और श्राद्ध आते हैं मतलब और कुछ भी नहीं आएगा, सिर्फ और सिर्फ श्राद्ध आएगा। और श्राद्ध के दिन क्या होता है, इन दिनों में जितने भी हिंदू समाज में व्यक्तियों की मृत्यु हुई है उन सभी के लिए अच्छा खासा खाना बनाया जाता है। और जो कौवे होते हैं उनको बुलाया जाता है, छत पे बुलाते हैं और कौवे को खाना खिलाया जाता है। जब कौवा खाना खा लेता है तो कहते हैं भी दादाजी ने खाना खा लिया। और अगर कई बार क्या होता है कि भाई श्राद्ध वाले दिनों में कौवों के भाव बढ़ जाते हैं और वो खाना नहीं खाते हैं, वो इधर उधर देखते हैं, बैठे रहते हैं। जब तक वो खाना नहीं खाते तो घर वालों को लगता है हमारे दादाजी नाराज हैं, खाना नहीं खा रहे हैं, भाई कौवा नाराज, कौवा नहीं खाएगा, क्योंकि कौवे ने भाई इतना सारा खा लिया है तो वो कैसे खाएगा। पंद्रह दिन में, पंद्रह जो दिन होते हैं श्राद्ध वाले, उसमें कौवे को खाने में उसानी कौन मिले, इतो खा ले। यार शनिवार के दिन होता नहीं क्या, काले कुत्ते को खाना खिलाया जाता है और शनिवार वाले दिन काले कुत्ते के भाव बढ़ जाते हैं, क्योंकि सभी वो काले कुत्ते को ढूंढते हैं, कितनी भी आवाज लगाओ कोई नहीं आता है। और दीतवार वाले दिन बापड़ा भी फिर भोग रहे, मन कोई रोटी कौन गिरे। तो <clears throat> इन पंद्रह दिनों में कागला भी नट जाए खान खातर, लेकिन सोलहवें दिन कागला बड़ो जी करे खान खातर, पर बन भी टाइम मिल कौन। <clears throat> उसके बाद में आता है साथियों अश्विन माह में शुक्ल पक्ष। शुक्ल पक्ष के अंदर जो है वो प्रतिपदा से लेकर और नवमी तक, तो भाई क्या आएंगे, नवरात्रा। नवरात्रा एक चैत्र के नवरात्रे और दूसरे, दूसरे जो आते हैं वो आश्विन के नवरात्रे आते हैं। इसके बाद में आपको ध्यान रखना है राधा अष्टमी तो अपनी आ गई थी, उसके बाद में दुर्गा अष्टमी को ध्यान रखना है। दुर्गा अष्टमी, और दुर्गा अष्टमी जो है वो अष्टमी को आएगी। दुर्गा अष्टमी के बाद में साथियों अश्विन माह के शुक्ल पक्ष में नेक्स्ट जो त्योहार आता है वो आता है महानवमी, और ये महानवमी है ये आएगी आपकी नवमी की। उसके बाद में साथियों आता है दशहरा, और दशहरा यानी कि जो है आपका दसवीं को आएगा, और इस दिन जो है वो राम की विजय होती है, राम की विजय होती है, राम की विजय होती है, रावण की मृत्यु होती है। दशहरे के दिन साथियों जो क्या होता है, शस्त्र की पूजा की जाती है, यानी शस्त्रों की पूजा की जाती है। दशहरे के दिन किसकी पूजा की जाती है? तो शस्त्रों की पूजा की जाती है। राम की विजय हुई थी तो शस्त्रों की तो पूजा वैसे ही होगी ना। हाँ जी, दशहरा जो होता है, इस दशहरे के दिन कहा जाता है कि जो लीलटांश पक्षी होता है, लीलटांश पक्षी के दर्शन शुभ माने जाते हैं, शुभ माने जाते हैं। भाई लीलटांश पक्षी के दर्शन शुभ माने जाते हैं दशहरे वाले दिन। इस दिन अगर किसी ने लीलटांश पक्षी को देख लिया तो उसका दिन पूरा का पूरा बड़ा बेस्ट जाएगा। एक बार क्या हुआ कि भी कोई जाट था और वो दशहरे का, दशहरे से पहला दिन था, नव, महानवमी का दिन था, और उस दिन सत्संग चल रही थी। वो सत्संग में वैसे तो कभी नहीं जाता था, एक दिन चला गया। उस दिन क्या होता है कि वो जैसे सत्संग में गया तो साधु महाराज ने कहा कि भाई अगर कल दशहरा है और दशहरे के दिन किसी ने लीलटांस पक्षी को देख लिया तो उसका दिन बड़ा शुभ जाएगा। वो आदमी बस उसको इतना ही चाहिए था, वो निकल गया बात सुन के। दूसरे दिन सुबह होते वो खेत की तरफ जा रहा था, उसको लीलटांस पक्षी मिला, परंतु वो मरा हुआ था। उसने पक्षी को उठाया और जेब में डाल लिया। अब दूसरे दिन दशहरे वाली शाम को पुनः आ गया उसी सत्संग में और पंडित जी से या साधु महात्मा से पूछा कि महाराज अगर किसी ने लीलटांस पक्षी मरा हुआ देख लिया तो उसका क्या होगा? तो महाराज ने कहा भी ये तो गलती बात है। तो उसने कहा मेरे अकेले के लिए अशुभ क्यों हो? उसने जेब से निकाला और पूरी सभा में फेंक दिया। बोला ये लो, आपके मरे हुए लीलटांस के सभी के दर्शन होने चाहिए। तो भाई लीलटांस पक्षी के दर्शन शुभ माने जाते, परंतु जिंदा होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में देखिए दशहरा जो होता है, इस दशहरे को कोटा और जोधपुर में मनाया जाता है। साथियों कहां पे मनाया जाता है? कोटा और जोधपुर में दशहरा मनाया जाता है। और साथ में एक ध्यान रखना कि जो एक स्थान आता है मंडोर, और मंडोर कहां पे पड़ता है? मंडोर पड़ता है जोधपुर में। मंडोर जोधपुर का जो ओझा परिवार है, ओझा परिवार, ये मंडोर जोधपुर का ओझा परिवार जो है वो दशहरे को शोक दिवस के रूप में मनाता है। भाई इनका जवाई था रावण, और जवाई की मृत्यु होगी तो ये शुभ शुभ कैसे मनाएंगे? दशहरे को शोक के रूप में मनाएंगे, बिल्कुल। तो ये जो मंडोर जोधपुर है यहाँ पे शोक के रूप में मनाया जाता है। दशहरा जो है इसको अजमेर में मुगल बादशाह जहांगीर ने मनाया था। मुगल जो बादशाह था अकबर का पुत्र जिसका नाम था जहांगीर, ये अकबर के पुत्र जहांगीर ने अजमेर के अंदर दशहरा मनाया था। भाई एक मात्र मुस्लिम, जिसने मुस्लिम बादशाह जिसने दशहरा मनाया था तो वो साथियों हो जाएगा आपका जहांगीर, जिसने अजमेर में मनाया था। दशहरे वाले दिन जो खेजड़ी का जो वृक्ष होता है, यानी वृक्ष किसका, खेजड़ी का, जो खेजड़ी का वृक्ष होता है, इस खेजड़ी वृक्ष की साथियों पूजा की जाती है दशहरे वाले दिन। दशहरे वाले दिन खेजड़ी के वृक्ष की पूजा की जाती है। खेजड़ी जो वृक्ष होता है, इस खेजड़ी वृक्ष को थार का कल्प वृक्ष कहा जाता है। थार का क्या कहा जाता है? कल्प वृक्ष कहा जाता है। थार का कल्प वृक्ष खेजड़ी को कहा जाता है। खेजड़ी जो है इसका वैज्ञानिक नाम क्या होगा साथियों? तो इसका वैज्ञानिक नाम हो जाएगा Prosopis cinerea, Prosopis cinerea, Prosopis cinerea. ये इस खेजड़ी का क्या हो जाएगा साथियों? वैज्ञानिक नाम हो जाएगा प्रोसोपिस साइनेरिया। इस खेजड़ी को गांव में क्या कहते हैं? तो इसको गांव में जंटी भी कह सकते हैं और समी भी कह सकते हैं। इस खेजड़ी का जो फल होता है उस फल का नाम हो जाएगा सांगरी। और सर्वाधिक खेजड़ी कहां पे पाई जाती है साथियों? तो सर्वाधिक हो जाएगी आपकी शेखावाटी में। कहां पे? शेखावाटी में सर्वाधिक खेजड़ी जो है वो शेखावाटी में पाई जाती है। ये आपको दशहरे में ध्यान रखना है। एक तो आपके आश्विन में शुक्ल माह में प्रतिपदा से नवमी तक नवरात्रि आई, फिर दुर्गाष्टमी आई, फिर महानवमी आई, उसके बाद दशहरा आया। दशहरे को कोटा और जोधपुर में मनाया जाता है। मंडोर जोधपुर में शोक दिवस के रूप में मनाया जाता है। राम की विजय हुई थी, शस्त्रों की पूजा की जाती है, लीलटांस पक्षी के दर्शन शुभ माने जाते हैं। अजमेर में मुगल बादशाह जहांगीर ने दशहरा मनाया था। इस दिन खेजड़ी के वृक्ष की पूजा की जाती है। खेजड़ी को थार का कल्प वृक्ष कहते हैं। इसको जंटी समी कहते हैं। वैज्ञानिक नाम प्रोसोपिस साइनेरिया और इसके फल को सांगरी कहते हैं। और सर्वाधिक साथियों कहाँ पे पाई जाएगी? तो सर्वाधिक आपकी ये हो जाएगी शेखावाटी के अंदर। कहाँ पे हो जाएगी? शेखावाटी में हो जाएगी। उसके बाद में <clears throat> एक चीज आप और ध्यान रख लेना, वो है शरद पूर्णिमा। और ये साथियों अश्विन का अंतिम त्योहार है शरद पूर्णिमा। नेक्स्ट क्लास में हम कार्तिक माह पढ़ेंगे और कार्तिक के बाद में मार्गशीर्ष, पौष, माघ और फाल्गुन के जो थोड़े थोड़े त्योहार आते हैं उन सभी की बात करेंगे। अगली क्लास में इस टॉपिक को कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको टॉपिक अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगली क्लास में। धन्यवाद।